इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है, Transfer Posting पर शिक्षा विभाग ने Letter जारी कर दिया है। जी हां, जिस तरह से Transfer Posting पर सस्पेंस बन गया था कि अब Transfer Posting की प्रक्रिया लंबी लटक गई है, लेकिन शिक्षा विभाग ने अब नया आदेश जारी किया है। नमस्कार, Darsh News में आपका स्वागत है, मैं हूं अनुराग। बड़ी खबर आ रही है, कल सीएम nitishkumar ने कहा कि शिक्षकों को इधर उधर नहीं जाना होगा, अपने ही स्कूल में पढ़ाएंगे। दरअसल विशिष्ट शिक्षकों के लिए उन्होंने ये बात कही थी। अब Letter आ गया है Transfer Posting का। हालांकि जिस तरह से पुराना जो आवेदन चल रहा था इस शिक्षा कोष पर, उसे तमाम चीजों को रद्द कर दिया गया है और अब नए सिरे से Transfer Posting के लिए आवेदन लिए जाएंगे। आपको सबसे पहले वो Letter दिखाते हैं जो आदेश है जो शिक्षा विभाग की तरफ से जारी किया गया है Transfer Posting के संबंध में। हालांकि डबल खुशखबरी आ रही है, दूसरी दूसरी खुशखबरी आपको दूसरे वीडियो में देंगे, लेकिन सबसे पहले Transfer Posting जिस पर तमाम तरह के सस्पेंस खड़े हो गए थे। कल जिस तरह से सीएम nitishkumar ने जो बयान दिया उसके बाद शिक्षक रो रहे थे, खासकर महिलाएं, जो महिला शिक्षक थी वो रो रही थी कि अब क्या होगा, कैसे उनकी Transfer Posting होगी। लंबे समय से बाट जो रहे थे कि अपने घर में चले जाएंगे। महिलाएं जिनकी शादी हो गई वो ससुराल जाने के लिए बेकरार थी, लेकिन सब पर पानी फिर गया था। कल जिस तरह से सीएम nitishkumar ने मन से कहा कि जो जहां है वो उस स्कूल में बने रहेंगे, तो ऐसे में Transfer Posting का Letter आ गया है। Transfer Posting की प्रक्रिया बरकरार रहेगी, नए सिरे से इसकी शुरुआत होगी। आदेश आपको दिखा रहे हैं जो शिक्षा विभाग की तरफ से जारी किया गया है, जो संचिका संख्या सात स्थापना दो छः दो हजार चौबीस दो बीस सौ पैंतीस विभागीय संकल्पना संख्या इतना द्वारा प्रख्यापित शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन नीति को राज्य सरकार द्वारा रद्द करने संबंधी निर्णय के आलोक में शिक्षकों से स्थानांतरण हेतु इस शिक्षा कोष पोर्टल पर प्राप्त आवेदनों पर संप्रति विचार नहीं किया जाएगा। पूर्व से ई शिक्षा कोष पोर्टल पर ऑनलाइन स्थानांतरण पदस्थापन हेतु समर्पित सभी आवेदन रद्द समझे जाएंगे। तो आपने सुना कि आपने जो भी आवेदन किया है वो अब रद्द समझे जाएंगे। घबराइए मत, क्योंकि आगे जो Letter में लिखा गया है वो खुशखबरी है और चेहरे पर मुस्कान लाने वाली है। आगे लिखा गया है, विभिन्न स्रोतों से अनुरोध प्राप्त हो रहे हैं कि कुछ शिक्षक विशेष समस्या से ग्रसित होने के कारण स्थानांतरण हेतु इच्छुक हैं, ऐसे शिक्षकों जो किसी विशेष समस्या के कारण अपने स्थानांतरण हेतु इच्छुक हैं, वे ई शिक्षा कोष पोर्टल पर अपना आवेदन नए सिरे से दिनांक एक बारह दो हज़ार चौबीस से पंद्रह बारह दो हज़ार चौबीस तक ऑनलाइन समर्पित कर सकते हैं। बड़ी खबर है और खुशखबरी है। जिस तरह से कल लोगों के मन में सस्पेंस हो गया था, परसों जिस तरह से शिक्षा मंत्री ने ऑनलाइन जो Transfer Posting की प्रक्रिया चल रही थी उसे रद्द कर दिया था, इसके पहले कोर्ट का आदेश आया था। दरअसल शिक्षक कोर्ट गए थे और कोर्ट ने तीन सप्ताह का वक्त दिया था सरकार को, जवाब मांगा था। और इस बीच शिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने आकर कहा कि Transfer Posting की प्रक्रिया जो है पूरी उसे रद्द किया जाता है। और अगले दिन सीएम nitishkumar ने नियुक्ति पत्र बांटने के दौरान कह दिया कि जो शिक्षक जिस स्कूल में है वहीं बने रहेंगे। तो ऐसे में नियोजित शिक्षकों के लिए उन्होंने बड़ा ऐलान किया था, जो विशिष्ट शिक्षक बने थे। और ऐसे में तमाम सस्पेंस के बादल मंडराने लगे थे शिक्षकों पर कि क्या अब Transfer Posting नहीं होगी। तो ऐसे में अब घबराने की जरूरत नहीं है, हंसिए खिलखिलाइए, जिनको जरूरत है Transfer Posting के लिए वो आवेदन करेंगे और एक दिसंबर से पंद्रह दिसंबर तक ये प्रक्रिया चलेगी। तो तैयार हो जाइए, क्योंकि ई शिक्षा कोष पोर्टल ऐप पर आपको फिर से आवेदन करना होगा Transfer Posting के लिए। बने रहिए Darsh News के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।